जैस्री राम धर्म कर्म व्यापार के लिए सबसे स्रेष्ट महुरत आज गुरू पुष्य नक्षत्र सब 27 नक्षत्रों में से सबसे स्रेष्ट नक्षत्र है गुरू पुष्य नक्षत्र आज प्रातेश 7 बजगर एक मिनट से प्रारंब हो गया जो 28 तारिक को सुबह 6 बजगर के 5 मिनट तक रहेगा गुरू पुष्य नक्षत्र पूरे 23 गंटे का नक्षत्र है इस नक्षत्र में आप अनेको अनेक कर्म कर सकते हैं गुरू पुष्य नक्षत्र में आप पगवान का भजन करें धर्म करें किर्टन करें अनन्त कोटी गुणा फल की आपको प्राप्ती होगी हेवं गुरू पुष्य नक्षतर विवा के लिए निशेद बताया गया है गुरू पुष्य नक्षतर में केवल और केवल पाने ग्रण संसकार संपन्न नहीं होता है गुरू पुष्य नक्षतर में आज के दिन आप एक अनार का पोदा ला करके अपने घर के पूरव उत्तर के कौन याने देविस्तान का जो कौन होता है इसान कौन में लगा दे चाहे आपका कितने ही वर्सों से निर्मान कारिये बंद बड़ा हो अगर आज गुरु पुष्य नक्षत्र को अगर आप इसा उपाई करते हैं तो पुन है आपका निर्मान कारिये प्रारंब हो जाएगा गुरु पुष्य नक्षत्र में आज गुरुवार के दिन भगबती तुलसी में कच्चा दूद अरपन करने से ज्ञान की प्राप्ती होती है पढ़ने वाले विद्ध्यार्तियों के लिए आज जो है तुलसी माता के अंदर आपको कच्चा दूद अरपन करना चाहिए जुससे आपकी पुद्धी का विकास होगा आज के दिन गव माता को हराचारा खिलाएं गव माता को गेहूं उबाल करके उसमें तोड़ा गुड मिला करके खिलाएं तो अनेक प्रकार की बादाएं दूर होती है अगर आपको कामदंदा रोजगार नहीं मिल रहा है तो आप पांच काली मिर्ची ले में उनमें से चार काली मिर्ची घर के बाहर डाल दे एक काली मिर्ची को दरवाजे पर रखर उस पर बाएं पाउं का अंगुटा लगा करके कारिये के लिए प्रस्तान हो जाएं आपको काम दंदे में ब्रगत होगी आपका व्यापार बढ़ेगा रोजगार बढ़ेगा और कोई भी कष्ट पेड़ा व्याधी आपको गर्शित नहीं करेगी हर हर महादेव जैस्री राम एसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करें नवरतन वास्तु जोतिशकेंद्र जैस्री राम